महाभारत में अनेक महान पात्र हुए जिनमे भगवान श्री कृष्ण, पिता महभीश्म, अर्जुन और करण मुख्य नायक माने जाते हैं. इन सभी पात्रों में रही अनेक विशेश्टाओं के कारण महाभारत के कई प्रसंगों में अलग-अलग नामों से संबोधित किया जाता है. जैसे कि हम जानते हैं भगवान श्री कृष्ण को केशव माधव वासुदेव ऐसे और भी अनेक नामों से प्रसंग के अनुरूप संबोधित किया जाता है. वैसे ही करण के भी अनेक नाम है. जी हाँ दोस्तों वेद व्यास जी की महाभारत में करण को भी कई ना उसे संबोधित किया गया है. और वे सभी नाम के अनुसार उनमें उन गुनों को भी पाया गया है. दोस्तों हर नाम की ऐसी खुबिया है जिसे शायद ही आप जानते हो. दोस्तों क्या आप करण के सोलह नामों के बारे में जानते हैं? यदि जानते हैं तो अभी यी करके बताएए आप कितने नाम जानते हैं दोस्तों करन के नाम और उसके कारण जानोगे तो आप दंग रह जाओगे चलिए जानते हैं महाभारत के इस महान योध्धा करन के सोलह नाम के बारे में महाभारत काल में सबसे पहला नाम करन प्रचलित रहा है इस नाम से ही विप्र पसिद्ध हुए है जिसका अर्थ होता है अपनी स्वयम की देह अत्वा कवच को भेदने वाला। अब जानते हैं कर्ण के बाकी अन्य पंद्रह नाम और उनके अर्थ के बारे में। तीसरा नाम है रश्मिरती जो सूर्य देव का पुत्र होने के कारण प्रकाश के रत पर सवार होने की क्षमता रखता था इसलिए उसे रश्मिरती भी कहा जाता था। इसलिए उसे सूर्य पुत्र कहा जाता है। सब अपने अपने कोशल दिखा रहे थे तब करण ने भी उसमें हिस्सा लेना चाहा तब सुत्पुत्र होने पर उसका मजाग बनाया गया जब दुर्योधन ने उसे अंग देश का राजा बना दिया था। इसलिए अंग राज्य का राजा होने के कारण उसे अंग राज कहा जाता था। ग्यारवा नाम है दानशूर, सच्चाई से और नीती नियम से सच्चे योद्दा की तरह बिना चल कपट के लड़ने की उसकी खासियत के कारण उसे दानशूर भी कहा जाता था। परशुराम शिश्य भी पढ़ गया था। इस तो क्या आप जानते थे इस नाम और इस कारणों के बारे में। महाभारत में कर्ण से जुड़ी ऐसी कई रोचक बाते हैं जो आज भी बहुत कम लोग जानते हैं जो हम आपको आगे वीडियो में सुनाते रहेंगे। बस आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको सभी जानकारी मिले। धन्यबाद।